Hello friends, I am Farhan Meer, welcome back to our channel. Market के WEEKLY DOSE में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है। It's been a roller coaster ride in the market from past 3 months. Market going all over the places. इतनी वॉलेटिलिटी है कि लोग समझ ही नहीं पा रहे ये मार्केट करना क्या चाहती है। 16,900 से लेके 18,300 तक, 18,300 से फिर 16,900, 16,900 से 17,800, 17,800 से फिर 16,900, 16,900 से 17,600 और फाइनली हमने 17,300 पे क्लोज किया है। तो लोग एक्चुअली बहुत ज्यादा कंफ्यूज्ड हैं कि उन्हें पता ही नहीं चल रहा मार्केट क्या करना चाहती है, ऊपर जाना चाहती है, नीचे जाना चाहती है। इस दौरान अंदर बाहर करके लोग पूरा पैसा अपना गंवा रहे हैं। बट जो भाई बहन, जो मेरे दोस्त इस चैनल के साथ पहले से जुड़े हुए हैं, वो ये जानते हैं कि ये पूरी मूवमेंट, ये पूरी एनालिसिस दोस्तों हमने इस यूट्यूब चैनल पे की हुई है। तो हमारे लिए बिल्कुल भी शॉकिंग नहीं था, जो कुछ हुआ है हमें ऑलरेडी पता था। अब आगे क्या पॉसिबिलिटीज बन रही है, क्या 17,300 पे हमने अपना बॉटम लगा लिया है या करेक्शन यहाँ से और बढ़ने वाली है, क्या हम लोग ऑल टाइम हाई को अप्रोच कर रहे हैं, ये सब एनालिसिस करेंगे दोस्तों। इसके लिए हम लोग ग्लोबल इंडाइसेस भी देखेंगे, रूपी, डॉलर, क्रूड ऑयल, ये सब एनालिसिस करेंगे। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये जो रशिया और यूक्रेन का जो मैटर चल रहा है, ये मैटर एग्जैक्टली क्या है, क्या इसमें कुछ वॉर जैसी सिचुएशन बन रही है, और अगर ऐसा हो रहा है तो इसकी वजह से मार्केट पे क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, ये पूरे को व्यू को जोड़ के ये देखेंगे कि अगले हफ्ते में मार्केट के लिए क्या पॉसिबिलिटीज बन रही है। तो अगर आप तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक दिया, वो सब जरूर ज्वाइन कीजिए, वहां पे काफी सारी चीजें मार्केट व्यू, ट्रेड्स वगैरह मैं शेयर करता रहता हूं, जिससे आपकी लर्निंग एंड अर्निंग बढ़ती रहेगी। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ब्रीफ कर दूं कि एग्जैक्टली रशिया और यूक्रेन के बीच में चल क्या रहा है। तो पहले तो हम ये थोड़ी सी, थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड समझ लेते हैं। ये जो रशिया है दोस्तों, ये एक, जो नेचुरल गैस का एक इसके पास भंडार पड़ा हुआ है। तो रशिया का जो मेन जो रेवेन्यू है, उनका जो मेन रेवेन्यू है वो नेचुरल गैस को सप्लाई करके ही आता है। तो जो उनकी एक कंपनी है गैस प्रोम बोल के, गैस प्रोम एक कंपनी है रशिया की, सरकारी कंपनी है। तो रशिया का 40% रेवेन्यू इन्हीं के पास आता है और ये जो गैस है ये बेसिकली यूरोपियन कंट्री को सप्लाई करते हैं। अब रशिया से जो यूरोपियन कंट्री को जो लोग गैस सप्लाई करते हैं वो एक पाइपलाइन के थ्रू करते हैं और ये जो पाइपलाइन है ये यूक्रेन से पास होती है। तो रशिया को यूक्रेन को कुछ फीस देनी पड़ती है इस गैस, इस पाइपलाइन को सप्लाई करने की वजह से, और जो फीस है वो 33 बिलियन डॉलर एक साल के। ये जो 33 बिलियन डॉलर है ये यूक्रेन का बेसिकली जो भी यूक्रेन का पूरा रेवेन्यू है उसका 4% है। तो बेसिकली यूक्रेन की जो भी इकोनॉमी है उसमें रशिया का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है बिकॉज ऑफ दिस पाइपलाइन। 2014 से अगर आप देखोगे तो रशिया और यूक्रेन के बीच में थोड़ा जियोपॉलिटिकल टेंशन बढ़ने लग गए थे, थोड़ी सी आपस में अनबन होने लग गई थी। तो उसकी वजह से रशिया ने यह सोचा कि क्यों ना हम यूक्रेन को सबक सिखाएं, यूक्रेन की इकोनॉमी को और कमजोर कर देते हैं। ये कैसे पॉसिबल है? ये जो पाइपलाइन है जो रशिया और यूरोपियन कंट्री के बीच में, इस पाइपलाइन को यूक्रेन से हटा के अंडर वाटर समंदर के थ्रू हम लोग डायरेक्टली यूरोपियन कंट्री से कनेक्ट कर लेंगे। तो ये पाइपलाइन बेसिकली वेस्टर्न रशिया से लेके नॉर्थ जर्मनी तक है। तो अगर ये पाइपलाइन इन लोग रेडी कर दी है, 1200 किलोमीटर की पाइपलाइन है, अब यूक्रेन ने देख लिया है कि भाई अगर ये पाइपलाइन लोग बना चुके हैं, अब अगर इनको परमिशन मिल जाती है तो ये जो मोटा रेवेन्यू हम लोग इस पाइपलाइन के थ्रू ला रहे थे, ये हमारा रेवेन्यू चला जाएगा। और इसके साथ में इसका साथ पोलैंड भी दे रहा है, क्योंकि पोलैंड के थ्रू भी ये पाइपलाइन जाती थी। अब अगर ये पाइपलाइन चालू हो जाती है तो इसका बहुत ज्यादा फायदा यूरोपियन कंट्रीज को मिलेगा, बिकॉज रशिया बहुत कम दामों में अपनी जो गैस है वो यूरोपियन कंट्री को सप्लाई कर पाएगा, क्योंकि बीच का चार्जेस चले जाएगा। तो ये पूरी कहानी है। अब क्वेश्चन ये आता है कि अमेरिका बीच में क्या चाहता है। अमेरिका भी एक्चुअली एक जो नेचुरल गैस है उसका बेसिकली एक्सपोर्टर है। अमेरिका का गैस भी यूरोपियन कंट्री में आ जाता है। अब अगर यूक्रेन बीच से हट जाता है तो रशिया जो दामों में जो यूरोपियन कंट्री को दे रहा है गैस, वो बहुत ही कम दाम है। मतलब बेसिकली अमेरिका का जो गैस है इससे महंगा हो जाएगा, और अगर महंगा हो जाता है तो ये जाहिर सी बात है कि यूरोपियन कंट्रीज फिर रशिया से लेंगे, और अगर रशिया से लेते हैं तो रशिया ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। तो ये पूरा एक खेल चल रहा है। हालांकि जर्मनी अभी ये बोल रहा है कि भाई आप यूक्रेन को बीच में मत हटाओ अमेरिका के दबाव में आके, लेकिन कहीं ना कहीं लोग ये चाहते हैं कि ये सब होए। तो इस वजह से ये बेसिकली अमेरिका इस जंग में कूदा हुआ है। हालांकि रशिया बोल रहा है कि हमको यूक्रेन पे कोई हमला वमला नहीं करना है, लेकिन अमेरिका वहां पे फालतू भी टेंशन बढ़ा रहा है और मतलब ऐसा बता रहे हैं कि भाई बहुत ज्यादा टेंशन है। वो लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि ये जो पाइपलाइन बन चुकी है, इस पाइपलाइन को अमेरिका चाहता है कि इस पाइपलाइन को लोग ना चालू करें, वरना उसका लॉस हो जाएगा। तो ये पूरी सिचुएशन है, पूरी कहानी है अमेरिका, रशिया और यूक्रेन की। अब दोस्तों, अब इससे क्या कुछ वॉर वगैरह हो सकता है? मेरा ऐसा पर्सनल ओपिनियन है, इसकी वजह से कोई भी वॉर नहीं होगा, ऐसा मुझे लगता है। बिकॉज कैसा है कि अब लोग, हम लोग अब बहुत ही ज्यादा हमारे जो आज के जो दौर है बहुत ज्यादा एडवांस दौर है, बहुत ज्यादा रूल्स एंड रेगुलेशंस आ चुके हैं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और पूरी वर्ल्ड ये नहीं चाहेगी कि वॉर हो। बिकॉज जब वॉर होता है तो हर जगह पे हर एक इंसान का लॉस होता है। और रशिया और अमेरिका, ऑब्वियस सी बात है, ये दो इतनी बड़ी कंट्रियां तो मेरे को नहीं लगता आपस में लड़ने वाली हैं। थोड़ी बहुत गर्मा गर्मी होगी, थोड़ा बहुत कुछ होगा, ऊपर नीचे होगा, एंड बाद में ये मैटर यहाँ पे सेटल हो जाएगा। उसके चक्कर में हो सकता है मार्केट में और करेक्शन आ जाए। तो ये तो हो गया पूरा रशिया यूएस की कहानी। अब लास्ट वीक में दोस्तों जब मैं आपके साथ जुड़ा था तो मैंने आपसे मार्केट के बारे में क्या बात की थी, यहाँ पे मैंने क्लियरली लास्ट वीक में आपको एक कॉशन बोल के डाला था। और लास्ट वीक में जब हम जुड़े थे तो हम ये लेवल के आसपास जुड़े थे। इस कैंडल पे दोस्तों लास्ट वीक में मैं आपके साथ जुड़ा था और मैंने आपको बोला था कॉशन, अब यहां से आपको सावधान रहना है। हालांकि आपने देखा मार्केट नीचे गई और इस लेवल पे, ये जो लेवल है, हम लोग यहाँ पे जुड़े थे लास्ट टाइम 17,500 के आसपास, मार्केट एक बार 17,100 के आसपास गई, तभी मैंने Telegram चैनल पे बोल दिया था कि 17,100 से हम लोग एक बहुत बड़ा बाउंस एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस मार्केट में, और वो जो बाउंस है वो 17,600 तक जा सकता है, और एग्जैक्टली वहीं गया और उसके बाद फिर हम लोग नीचे आए हैं। हालांकि अगर आप देखोगे तो वीकली में कुछ बहुत ज्यादा नहीं हुआ है। आप देखो वीकली कैंडल एक डोजी टाइप की कैंडल बनी है, मतलब ऑलमोस्ट जहां खुले थे लास्ट टाइम जहां थे अभी भी वही है। लेकिन अगर आप देखोगे तो जो मिड स्मॉल कैप में अच्छी खासी तबाही मची है। स्मॉल कैप इंडेक्स आप देखो लास्ट वीक में करीब करीब साढ़े चार परसेंट डाउन था, तो अच्छी खासी मार्केट स्मॉल कैप इंडेक्स में भी है एंड मिड कैप इंडेक्स में भी अच्छी खासी मार्केट हुई है। ढाई परसेंट के आसपास मिड कैप स्मॉल कैप में गिरावट हुई है। मतलब क्या आप ऐसा जरूर बोल सकते हो कि इंडेक्स ज्यादा नहीं गिरा है, लेकिन आपके पोर्टफोलियो में अच्छा खासा ब्लड बाथ हो चुका है, ये तो मैं मान रहा हूं। और ये वॉर्न दोस्तों मैं ऑलरेडी आपको लास्ट वीक करके गया था। अब आगे क्या पॉसिबिलिटीज बन रही है मार्केट में? मार्केट में दोस्तों पूरी सिचुएशन देख के जो मैंने लास्ट टाइम बोला था अभी भी एग्जैक्टली मेरा वही व्यू है, एग्जैक्टली मेरा वही व्यू है और वो व्यू बहुत क्लियर है। अगर हम 17,250 के नीचे टिक जाते हैं, मतलब ये जो लो है, जो बजट का लो है आपका, बजट के दिन पे जो मार्केट ने लो लगाया था 17,250 के आसपास, और अब लोग हम लोग अभी 17,375 के आसपास है, मतलब 17,250 के नीचे अगर हम टिक गए तो बहुत ज्यादा चांसेस बन जाएंगे कि एक बार हम इस लेवल के आसपास आ सकते हैं 16,400। आपको मैं लेवल बताता हूं, इन लेवल को आपको ध्यान रखना है। जो पहला इंपॉर्टेंट लेवल है, आप बात समझिए, जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल है वो है 17,600। 17,600 वो लेवल है जिस पे अगर हम आ जाते हैं तो हम न्यूट्रल हैं। 17,600 पे हम जब आ जाते हैं तो आप मान के चलिए हम लोग न्यूट्रल हैं, उसके बाद कुछ भी हो सकता है। अगर आप 17,800 ऊपर की तरफ काट देते हो तो हम बुलिश मोड में आ जाएंगे। आप लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान रखिए, क्योंकि आगे बहुत कुछ बुरा होने वाला है। ये जो मेरा जो कलर है रेड, आप समझ ही रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, मतलब ब्लड बात होगा आगे, ब्लड बात, बहुत बहुत तकलीफ होने वाली है, इसलिए पूरा सुन लीजिए अच्छे से। 17,600 के आसपास अगर आप हो तो वो एक न्यूट्रल जोन माना जाएगा। 17,800 के ऊपर आप गए तो बुलिश हो, और 17,600 तक के नीचे जब भी आप हो, जब तक आप हो, आप मान लो पूरा चांसेस खुला हुआ है कि हम लोग 16,400 के आसपास आए, पूरा चांसेस है कि हम 16,400 के आसपास है। अब जो पॉसिबिलिटी बन रही है वो ये बन रही है, ये देखिए, जब भी इस लेवल के आसपास हम लोग आते हैं 16,900 के आसपास, हम लोग एक बाउंस लेते हैं, यहाँ पे हमने सपोर्ट लिया, यहाँ पे हमने सपोर्ट लिया, यहाँ पे लिया, यहाँ पे लिया, तो एक चांसेस मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार ये हो सकता है कि 16,900 तक हम धीरे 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 आए, घिस पीट के ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते हुए आए, और उसके बाद जो 16,900 से एक मार्केट बहुत बड़ा झटका देगी, बहुत ही ज्यादा एकदम तेज गिरावट होगी, और उस तेज गिरावट में हम लोग ये लेवल को रिटेस्ट कर सकते हैं 16,400 तक। और मेरे ख्याल से ये जो क्लाइमेक्स है, ये जो पूरी कहानी है, ये ऑलमोस्ट एंड होने पे, हम लोग अभी नियर बाय क्लाइमेक्स है। मैंने आपको 24 नवंबर के वीडियो में बताया था कि कुछ इस टाइप का करेक्शन हम लोग मार्केट में एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये 24 नवंबर की बात है दोस्तों, ये वाले वीडियो में, ठीक है, ये पूरी जर्नी हम लोग साथ में जी रहे हैं। अगर आप पूरे वीडियोस देखते हो तो आपको पूरी कहानी पता है। ये वाले वीडियो में हमने बात कर ली थी जब ओमिक्रॉन आया था दुनिया में, तभी हमने बोल दिया था कि इस टाइप की मूवमेंट है, मतलब एक बार नीचे जाएगी, फिर ऊपर जाएगी, फिर नीचे जाएगी, फिर ऊपर जाएगी एंड सो ऑन। तो मेरे ख्याल से अब ये जो मार्केट जो नीचे आएगी ये फाइनल क्लाइमेक्स है।
इसके लेकिन अब जब फाइनल क्लाइमेक्स है तो ये क्लाइमेक्स मेरे ख्याल से इतने आसानी से नहीं जाएगा। यहाँ पे मार्केट में एकदम डर मचाया जाएगा, एक्सट्रीम डर मार्केट अभी डराएगी। तो लास्ट फ़ेज़ में जो दोस्तों जब भी होता है ना तो बहुत ही खून खराबा हो जाता है। तो ये एक मूवमेंट थी, इसके बाद ये ऊपर गई, ये नीचे आया, ये ऊपर गया, ये नीचे आया, ये ऊपर गया। अब मेरे ख्याल से एक बार 16,900 के आसपास अगर मार्केट यहाँ से तोड़ देती है तो 16,400 तक मार्केट आएगी और इस दौरान आपके पोर्टफोलियो में बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होगी, बहुत ज्यादा आपका पोर्टफोलियो ब्लीड होने वाला है, ऐसी पूरी पॉसिबिलिटीज हैं। बट आप ये समझ लीजिए कि इसके बाद एक बहुत अच्छा सवेरा आपका इंतजार कर रहा है। तो फिलहाल अगर आप मेरे को नेक्स्ट वीक के लिए बोलो तो I am bearish, हमारा व्यू फिलहाल नीचे की तरफ है और हो सकता है कि ये करेक्शन और एक्सटेंड हो जाए, सोलह हजार दो, सत्रह हजार दो सौ पचास कट जाता है तो हम लोग उम्मीद ये, मुझे तो ये चांसेस लगते हैं कि हम 16,400 तक आए। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर फिर हमको क्या करना चाहिए, अगर हमारे पास, हमारे पास पोर्टफोलियो है तो हमको क्या करना चाहिए? तो देखिए सिंपल सी बात है, आपको कुछ नहीं करना चाहिए। You should keep on holding your position. जो भी आपके पास अच्छे स्टॉक्स हैं, जो भी आपके पास कैश, कैश की पोजीशन पड़ी हुई है, आपको होल्ड करना चाहिए। Because आप समझिए we are near by 17,300 और अगर मैं आपको बताता हूँ कि 16,400 तक हमको नीचे आना है तो आप मान के चलो यहाँ से 5-6% की करेक्शन है। अगर करेक्शन बहुत ज्यादा मतलब थोड़ा और भी नीचे चला जाए, 16,400 से थोड़ा नीचे भी जा सकता है। Because कैसा होता है कि जनरली आप मार्केट का एक नेचर समझो, मार्केट का एक नेचर ये होता है ना, जो सब लोग उम्मीद करते हैं ना मार्केट में ऐसा कभी नहीं होता। अब जो दिखती हुई चीज है इस मार्केट में, वो दिखती हुई चीज ये है कि सबको दिख रहा है कि 16,400 पे एक मार्केट का एक सपोर्ट है। जब सबको दिख रहा है तो ज्यादा चांसेस ये भी है कि मार्केट एक बार इस लेवल के नीचे आ जाए, 16,400 के नीचे आ जाए, क्योंकि असली पैनिक तो 16,400 के नीचे मचेगा। अब 16,400 के नीचे जो इंपॉर्टेंट लेवल बनता है मार्केट के लिए वो है 16,000 का लेवल। अब 16,000 पे भी मार्केट नहीं रुकेगी, आप बात समझो। अगर 16,400 कट गया ना तो आप मान के चलो कि बिटवीन 16,000 एंड 16,400, आप मान लो 16,200 300 के आसपास मार्केट रुकेगी, या अगर मार्केट ने 16,000 का लेवल के आसपास आ गई मार्केट तो आप मान के चलो 100 पॉइंट और नीचे मान लो, मतलब ये लेवल, ये तो नहीं मतलब ज्यादा हो गया, 15,900 के आसपास आप मान लो, ये जो लेवल है ना, ये जो टॉप 15,900 के आसपास, क्योंकि मार्केट का आप एक नेचर समझो, जो पूरी दुनिया सोचती है ना वैसा नहीं होता। पूरी दुनिया अगर ये सोच रही है ना कि हमको 16,000 पे खरीदना है तो मार्केट की करेक्शन या तो 16,100 200 पे खत्म हो जाएगी या थोड़ा सा नीचे और आ जाएगी 15,900 तक। तो फिलहाल लेकिन एक बात है कि जो मेजर कारोबार है, मतलब अगर आप जाके फ्यूचर में देखोगे ना तो आपको पता चलेगा कि जो मेजर कारोबार है इधर ही हुआ है 16,400 के आसपास या इसी लेवल, इसी रेंज में। अगर ये मार्केट यहाँ से नीचे चली भी जाती है ना, because of अगर ये यूक्रेन या रशिया का जो भी टेंशन चल रहा है इसकी वजह से अगर मार्केट ये लेवल को नीचे काट भी देती है तो आप मानो काट सकती है, लेकिन नीचे टिकेगी इसका चांस कम है और फिर मार्केट ही ऊपर आ जाएगी। तो अगर आप यहाँ से देखते हो तो मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा डाउनसाइड है नहीं। आप लॉन्ग टर्म अपना जो पोर्टफोलियो उसको आप सेल करने की तब सोचते हो ना जब आपको बहुत बड़ी डाउनसाइड नीचे दिखती है। अब इस डाउनसाइड में अगर है पांच दस परसेंट की डाउनसाइड तो आप इसमें क्या काटोगे? अब जब काटोगे तो हो सकता है जो आपने शेयर काटा वो शायद फर्दर ना गिरे, शायद वो उसी लेवल पे रहे, उससे ज्यादा बढ़ जाए। और जब एक्सट्रीम पैसिमिज्म होगा तो आपको क्या लगता है आप ले पाओगे? जब मार्केट सोलह हजार चार सौ बार सौ काट के सोलह हजार के आसपास आएगी तो आपको क्या लगता है आप काट, आप ले पाओगे? आप नहीं ले पाओगे, क्योंकि तभी न्यूज भी खराब रहेगी, तब वहां पे कुछ हो, हो चुका होगा, यूएस का, यूक्रेन का, रशिया का कुछ हो चुका होगा। ऐसे तो कुछ चांसेस नहीं, बस वही है एक दो ट्वीट वगैरह होंगे और ज्यादा से ज्यादा ऐसा और तो कुछ लग नहीं रहा, बट कुछ हो चुका होगा, तब एक्सट्रीम पैसिमिज्म रहेगा। तब हर कोई यूट्यूब पे आके, हर कोई न्यूज में आके, हर कोई यही बोलेगा भैया आप तो और हमको नीचे जाना है, पंद्रह हजार जाना है, चौदह हजार जाना है, तेरह हजार जाना है। तब आपके सामने आपके रेट आएंगे, जो रेट पे आप लेना चाहते थे, एक अगर स्टॉक आपने सोचा कि इस रेट पे लूंगा, वो टाइम पे रेट आपके आंखों के सामने होंगे, बट फिर आप, फिर भी आप ले नहीं पाओगे क्योंकि उतना सब पैसिमिज्म मचा रहेगा। तो मेरे ख्याल से अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो जो आपके पोर्टफोलियो अगर अच्छा कोई पड़े हुए अच्छे स्टॉक्स हैं, खराब स्टॉक की तो भैया मैं बात ही नहीं कर रहा, उनका तो आप देख लो, उनको आप जब निकाल सकते हो निकाल दो। अच्छे स्टॉक्स आपके पास पड़े तो मुझे नहीं लगता आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं होगा, मारकाट होगी, मैं ऑलरेडी आपको वार्न कर रहा हूं। अब आप समझिए ना, आज आप इस चैनल पे अगर हमारे साथ जुड़े हो तो आपको एटलीस्ट पता तो ये चल क्या रहा है, क्या होने वाला है, क्या चल रहा है। बहुत सारे लोग तो ऐसे उनको पता ही नहीं हो क्या रहा है। बहुत सारे लोग क्या मतलब, मुझे तो नहीं लगता ऐसा कोई एनालिसिस आपको कोई और चैनल पे बता रहा है यूट्यूब पे। तो हमको एटलीस्ट पता है कि क्या हो रहा है। हम लोग लास्ट लेग में है, लेकिन लास्ट लेग हमेशा याद रखना बहुत पेनफुल होता है, बहुत ज्यादा पेनफुल होता है। जितना शायद अब तक आपने पेन नहीं देखा ना, एक दो हफ्ते में आपको इतना पेन दिख जाएगा। और ये करेक्शन मेरे ख्याल से ये जो है, ये करेक्शन आप मान लो आगे के ज्यादा से ज्यादा दस पंद्रह मार्च तक, ज्यादा से ज्यादा मतलब एक महीना और, एक महीना अगर और आपने संभाल लिया ना, उसके बाद आने वाला साल आपके लिए बहुत बेहतरीन हो सकता है। आपको एक महीना और संभालना है। हाँ, अगर ये तोड़ के मार्केट और नीचे चली जाए वो तो एक बहुत बात की बात है, पंद्रह सौ नौ सौ काट दे तो तब की तब एनालिसिस की जाएगी, बट फिलहाल मेरे को नहीं लगता कोई टेंशन लेने की आपको जरूरत है। एंड अगर ये रशिया और यूक्रेन की वजह से अगर आपको स्टॉक्स गिरावट में मिलते हैं, किसी भी गिरावट में मिलते हैं, तो मेरे ख्याल से these are the good level to accumulate, these are the good levels to buy. अच्छे स्टॉक, बहुत सारे क्वालिटी स्टॉक है। इनफैक्ट कल ही मैं फर्स्ट ट्रेड में डिस्कस कर रहा था, इतने सारे स्टॉक्स अच्छे लेवल पे आ चुके हैं ना, मतलब उनमें हो चुके करेक्शन खत्म। सो स्टॉक्स में ज्यादा जगह नहीं बची कि मार्केट और नीचे जाए। तो अब यहां से ऐसा है कि मार्केट को ऊपर ही जाना है। अगर मार्केट यहां से नीचे गई तो आप समझिए फिर बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर ये खेल छोटा मोटा नहीं रहेगा। फिर जो हम सोचते हैं ना, पूरी सोच हमारी बदलनी पड़ जाएगी। अगर मार्केट ने आप समझिए कि सोलह हजार के नीचे डिसाइसिवली काट के मार्केट टिक गई, फिर ये खेल छोटा मोटा नहीं रहेगा, फिर ये खेल बड़ा हो जाएगा। और हो सकता है फिर आपका दो हजार बाईस और कहीं हद तक दो हजार तेईस ये पूरा वक्त चला जाए आपका, फिर मार्केट में उतना बहुत कुछ हो सकता है फिर, बट उसकी बात अभी नहीं करेंगे। फिलहाल we are hopeful, we are near by climax, but जब क्लाइमेक्स है तो दर्द तो आपको होगा, लेकिन आपको बिल्कुल हिम्मत नहीं हारनी है। अच्छे स्टॉक को आपको होल्ड करना है। अगर आपके पास पैसा है तो बाय ऑन डिप्स वाली आप यहाँ पे स्ट्रेटेजी अपना सकते हो। वही बात है, एग्जैक्ट टाइम करने की कोशिश मत करो मार्केट को, दो पांच दस परसेंट आप समझिए कोई नहीं कर सकता, ठीक है। ये अच्छे लेवल्स हैं और अगर थोड़ा बहुत नीचे और मार्केट आ जाती है तो मेरे ख्याल से अच्छे स्टॉक्स आपको लॉन्ग टर्म में लेना है एंड आपको एक्यूमुलेट करना है। तो ये रशिया यूक्रेन की न्यूज के बहुत कुछ नहीं होगा। हाँ, ये जरूर हो सकता है मार्केट एक झटका दे दे और उसके बाद ऊपर आ जाए। अब आप बात समझिए ना, अगर आप ये चार्ट को पढ़ना सीख गए ना तो ये सब न्यूज व्यूज ना, ये सब, ये सब सेकेंडरी बातें हैं, क्योंकि हम लोग एज अ टेक्निकल एनालिस्ट हम ये मानते हैं कि ये चार्ट में सब कुछ है। अब आप देखिए ना, ये लेवल पे जब हम थे तब ये बजट आने वाला था। अब बजट में मुझे बात बताइए कि कुछ पता होता है क्या होने वाला है? किसी को कुछ नहीं पता, ना कोई एनालिस्ट, ना यूट्यूब पे, ना कहीं आके बोल रहा था कि हम लोग ऊपर जाने वाले हैं। फिर भी इस चैनल पे दोस्तों हमने सही एनालिसिस की थी कि हम लोग एक बार 17,800 तक जा रहे हैं, हम लोग 16,900 पे थे, क्लियर बोला था, ठीक है, और हम लोग ऊपर गए। ये लेवल पे दोस्तों ओमिक्रॉन आया था दुनिया में, है ना, फिर भी वहां पे हमने बोला था 18,300। तो बेसिकली आज जब मैंने आपको लास्ट वीक में ही बोला था कि 17,800 से हम घूमने वाले, तब तो इतना रशिया यूक्रेन का इतना तनाव था भी नहीं, बट फिर भी हमने ऑलरेडी प्रेडिक्ट, अ, एनालिसिस किया था। तो सिंपल बात है, ये न्यूज वगैरह आती रहती है। अब ऑब्वियस ही बात है, अगर मार्केट को यहाँ से यहाँ गिरना है तो कोई ना कोई तो न्यूज चाहिए ना, ऐसे थोड़ा मुंह उठा के गिर जाएगी। 17,300 से अगर 16,400 आना है तो कोई न्यूज होनी चाहिए ना, ऐसे थोड़ा मुंह उठा के गिर जाएगी। तो ये सब बहाने मार्केट ढूंढती है, हमको उस पर ज्यादा फोकस नहीं करना, आपको बस अपने चार्ट पे भरोसा रखना है। अ, मेरे ख्याल से थोड़ा सा आपको यहाँ पे सावधान होने की जरूरत है। अब उसके लिए अगर मैं देखूं तो जो अपना बैंक निफ्टी भी है, बैंक निफ्टी भी आप देख सकते हो। बैंक निफ्टी हालांकि बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, ज्यादा इसमें गिरावट नहीं दिख रही, लेकिन जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया मिड कैप स्मॉल कैप, ये लेवल तक स्मॉल मिड कैप आ सकता है। मतलब आप देख लो आप कितनी करेक्शन यहाँ पे बाकी है, दो पांच परसेंट की, पांच एक परसेंट की करेक्शन यहाँ पे बची है। सेम स्टोरी वही है, देखो ना, स्मॉल कैप भी ये लेवल तक बिल्कुल आ सकता है 10,200 के आसपास। फिलहाल 10,600, 700 चल रहा है, मतलब पांच एक परसेंट की करेक्शन इधर भी बची हुई है। अब ये जो नैस्डैक है, डाउ, डाउ जोन्स है, ये ऊपर गया और फिर नीचे पलटा है, तो हो सकता है इस लेवल के आसपास फिर आ जाए, है ना। कुछ ज्यादा क्लियरिटी नहीं है फिलहाल। अगर आप देखोगे जो मेरा सबसे बड़ा कंसर्न है ना वो ये है नैस्डैक। चार्ट में दिक्कत नहीं है, हालांकि सपोर्ट अच्छा लिया, बट जो उसके स्टॉक्स हैं उनमें प्रॉब्लम है। तो अगर आप देखोगे जो ग्लोबल मार्केट है वो भी थोड़ा सा निगेटिव इंडिकेशन दे रहे हैं। एंड ये जो यूक्रेन वगैरह के जो प्रॉब्लम चल रही है रशिया की, उसकी वजह से आप देखो ये जो क्रूड ऑयल है उसका प्राइस देख लो आप कहाँ पहुंच गए हैं, 95 डॉलर्स। और जितना ही प्राइस बढ़ता है ना इंडिया के लिए बहुत नुकसान है, because we are the importers of crude oil, और बहुत सारी चीजें इंडिया में क्रूड ऑयल पे ही, क्रूड ऑयल के से ही बनती हैं, इसलिए अपने लिए बहुत बड़े नुकसान की बात है। So because of this tension ये क्रूड ऑयल जो बढ़ रहा है, हाँ वो टेंशन धीरे धीरे कम होगा, क्रूड ऑयल भी नीचे सेटल हो जाएगा। तो बहुत दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि इसको मेरे ख्याल से सेटल हो जाना है नीचे। बट उसके चक्कर में ये जो डॉलर है वो डॉलर काफी ज्यादा स्ट्रांग हो रहा है, जो भी हमारे लिए अगेन एक आप बोल सकते हो कि अच्छा इंडिकेशन बिल्कुल भी नहीं है। अगर डॉलर ऊपर जाए तो डॉलर टूटना जरूरी है हमारे लिए।
एंड अगर ये वॉर के टेंशन की वजह से जो भी कमोडिटीज हैं उसमें ऑब्वियस सी बात है उसमें एक अच्छा खासा एक पॉजिटिवनेस आ रहा है, काफी अच्छा, आ, मतलब कमोडिटीज अच्छी चल रही है, गोल्ड सिल्वर सब बेनिफिट पा रहे हैं। फार्मा इंडेक्स पे तो खैर मेरा कोई व्यू है ही नहीं, है ना। ये वाले यहीं के आसपास हमने फार्मा तो गया बोल के डाला था, छह सात महीना हो गया, इसमें कुछ नहीं हो रहा ना, मेरे को लगता है आगे दो तीन महीना और कुछ होने वाला है। तो फार्मा तो भाई ना हम ट्रेडिंग के लिए लेते हैं ना इन्वेस्टमेंट के लिए लेते हैं, हमको उसमें इंटरेस्ट ही नहीं है। निफ्टी आईटी है, निफ्टी आईटी जब मैंने लास्ट टू लास्ट वीडियो में आया था तब मैंने बता दिया था ये जो टॉप है ये कम से कम छह महीना नहीं कटेगा, ये गिरेगा, एक बार बाउंस लेगा फिर गिरेगा। ये लेवल पे दोस्तों मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि एक बार बाउंस लेगा, आप देखो बाउंस लिया फिर गिर गया, इसका कुछ नहीं होने वाला अभी। ये आईटी फिलहाल अच्छी खासी पांच छह महीने की करेक्शन में जा चुका है। फार्मा गया, आईटी गया, एफएमसीजी में मुझे कुछ खास दिलचस्पी है नहीं। मेटल मेरे को बहुत पसंद है, मेटल आप देख सकते हो ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, अभी इनके लिए बेनिफिट भी है, जियो पॉलिटिकल टेंशन चल रहा है तो। एंड ऑटो, ऑटो भी बढ़िया सेक्टर है मेरे ख्याल से, यहाँ से भी ये ब्रेकआउट देने को तैयार है। तो ये दोस्तों कुछ एक व्यू था। तो मेरे ख्याल से it's time to be cautious. Last week मैंने बता दिया था टाइम टू बी कॉशियस, अभी भी आपको कॉशियस रहना है। हो सकता है कि आपको थोड़ा सा पेन देखने को मिले। 17,600 के ऊपर टिक जाते हैं तो ठीक है, थोड़ी राहत की सांस है। 17,800 के ऊपर अगर आप टिक जाते हो तो आप बुलिश हो। आप मेरे को पूछोगे मैं क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि हम लोग 16,400 के आसपास आए। मैं चाहता हूं हम लोग गिरे यहाँ से 16,900 के नीचे हम लोग आए, एक बार आए, क्योंकि उससे ये जो चार्ट है वो बेटर हो जाएंगे। आप मान के चलिए आप जो मेरे व्यूअर्स हैं, मेरे ख्याल से मेरा जो पोर्टफोलियो का साइज है शायद ही जो मेरे व्यूअर हैं उसमें से किसी का होगा, मतलब अच्छा खासा मेरा पोर्टफोलियो है। तो ऑब्वियस सी बात है अगर मार्केट गिरती है तो नुकसान मेरा भी होगा और मेरे ख्याल से आपसे ज्यादा ही मेरा नुकसान होगा। लेकिन कैसा होता है कि कुछ चीजें ऐसी होती है जो होना जरूरी है, जो चार्ट की सेहत के लिए अच्छा है। मैं ये चाहता हूं कि चार्ट अच्छे बने ताकि जो मेरा व्यू है कि 2022 हमारे लिए अच्छा बढ़िया साल होने वाला है, उसके पहले ये करेक्शन होना जरूरी है, मार्केट में मार्केट होना जरूरी है। जो लोग बोलते हैं क्या बाय करे क्या बाय करे, उनको डर लगना जरूरी है, मार्केट को हल्का होना जरूरी है। उसी के बाद ये मार्केट नई तेजी के लिए तैयार हो सकती है। तो मेरे ख्याल से we are near by climax. आगे देखते हैं क्या होने वाला है। So that's it for this video. अभी तक देख रहे हो तो मतलब वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक तो कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। कुछ भी व्यू में बदलाव होता है तो Telegram पे डाल दूंगा, या फिर, अ, कुछ बहुत ज्यादा ऊपर नीचे हो गया कुछ तो फिर आके वीडियो भी बना दूंगा। That's it, wish you all the best, see you soon, take care, bye bye.